प्रॉब्लम में ही सोलुशन होता है हम क्या कर रहे होते हैं प्रॉब्लम से दूर भाग रहे होते हैं अब इसको ध्यान से समझना दो लोग है एक ही कॉलेज में गए है मालोग एक एंजिनिरिंग कॉलेज में गए है टॉप कॉलेज नहीं है यह मैं एक्जामपल इसलिए रहा एक जगें किया दो जगें किया दस जगें किया और जॉब मिली लियर प्रफॉ तो क्या हुआ एक बंदा निप्रेशन में चला लिया उसने का मैं तो फेल हो गया अब मेरे बसका कुछ नहीं है मुझे नहीं समझ आ रहा और उसने क्या कहा अब मुझे जो भी जौब मिलेगी जैसी मिलेगी मैं कर लूगा ना से तो हाँ है तो क्या हो रहा है वो सब्सक्राइब होता है यह मैं एक्जामपल यहां पर एंजिंइरिण का दे रहा हूँ dus आदमी कैसे डिपरेशन में जाता है बसार तो अब दूसरा जो मन्ता है जो लाइफ में कुछ बढ़ा करने वाला कि अगर कुछ भी मैंने किया है तो कुछ नो कुछ वहां से सीखा है ऐसा कोई काम नहीं है जो आपने लाइफ में किया हो और इसका आपको कोई बेनेफिट ना हुआ हो इंपॉसिबल अच्छे से अच्छा बुरे से बुरा होता क्या है हम पहले ही अपने माइंड में सोच करक यह होगा वो हो गया तो मैं खुश हूँ नहीं हुआ तो मैं दुखी हूँ इसको नेरो माइंड अप्रोच पोलते है इसको मेकैनिकल थिंकिंग बोलते है समझ गए ना अब मैं यह नहीं कह रहा कि गोल सेटिंग नहीं करती है गोल सेट करो अगर मों अचीव ना हो तो अप तो ठेव रहो, नुको के रहना है, समझो, शाइद आप कोई गल्ती कर रहे हूं, तो किल आप अगर ह cosmic साइड में करो, तो वहाँ पर लोहा नहीं है, पर और दिवार के अंदर है ना? एक beam होता है, तो वहाँ पर लोहा है, तो किल वहाँ पर अंदर जा नहीं रही है, तो creative thinking किसे कहेंगे थोड़ा side करके देखता हूँ ना समझगे, वहाँ पर कोई beam नहीं है ठोका, कील अंदर तो creative thinking समझो, क्या होता है अगर मैं उस बंदे की जगे होगा मैं कैसे सोच होगा, मैं अगर अपने आपको उस जगे पर रखू तो मज़ा अगर मनलब चार साल यहां पर मैंने लगाई और मुझे ज़ॉब नहीं मिली मज़ा अगर से बढ़िया क्या हो सकता है इसका मनलब ज़ॉब का तो option ही मेरे लिए बंद हो गया मनलब समझ रहो कितनी बड़ी चीज है it's not a small thing कि मैं अब चाहू भी तो मैं नौकरी नहीं कर सकता तुकि मुझे ढंकी नौकरी मिलेगी यह नहीं और जो नौकरी मिलेगी वो करने लाएगी नहीं है तो चलो को सोचता हूं देखता हूं मैंने क्या सीखा है चार साल तक होस्टल में रहा हूं Engineering College में पढ़ा हूँ अब मुझे क्या समझ आया वहाँ पर रह करके कि जो हॉस्टल है वहाँ पर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो मैंने फेस करी कि मेरे हॉस्टल के अंदर कोई भी जो में को डे टू डे यूज के लिए चीजे चाहिए होती थी दारू, सुट्टा और गांजा के अलावा तो ऐसी जो चीजे मेरे को चाहिए होती थी डे टू डे यूज के लिए चाहिए फिर वो टूथपेस्ट हो साबून हो, ये हो, वो हो क्योंकि हॉस्टल में जो लड़के होते हैं या लड़किया होती हैं उनकी जो नीड्स है, वो बहुत अलग होती है उन लोगों से जो नॉर्मली घर में रहते हैं और ये प्रॉब्लम सिर्फ मेरे होस्टल में लही थी मेरे आस पास में पूरा का पूरा जो कैंपस एरिया है वहाँ पर कोई भी ऐसी शॉप नहीं थी जहां पर मैं जाओं और एक ही शॉप से मेरे को सब कुछ वो मिल जाए जो मुझे चाहिए मतलब कि चार अलग अलग दुकानों पर जाना पड़ता है एक दुकान यहां है, एक दुकान एक किलोमेटर दूर है एक 2 km दूर है, एक 3 km दूर है और जातर जो लोग होते हैं होस्टल में उनके पास convince भी नहीं होता है तो वो सब उठा उठा करके समान लाना पड़ता है मतलब कितनी problems मैंने face करी है मैंने face करी है problems आप समझ गए ना, इसको ध्यान से समझे ना अब मैं जैसे से आप से लोगों से बात कर रहा हूँ मैं अपना भी recall कर पा रहा हूँ कि मैं यहां तक कैसे पहुचा as a model जो मैंने problems face करी थी उसका solution निकालने के लिए मैं फोटाओफरा बना एक problem थी major कि 90% से जादा modeling agencies थी, वो सा fraud थी तो अंदर से आया था कि नहीं यार मुझे कुछ करना है तो जैसे ही अपनी नजर को इस problem पर आप ले गए जिस problem को आपने face किया है जिसको आपने feel किया है, जिसको आपने experience किया है तो उससे related thoughts आपके mind में आने लग गए यह thoughts ही तो ideas है और क्या है लोग ideas का मतलब यह समझते है कि मुझे कुछ अजीब सा सोचना पड़ेगा इंटरनेट पे बैठ करके देखते रहते हैं business ideas क्या है, उससे क्या होगा आपके experience से वो connected है आपके अंदर से आ रहा है, अंदर से आने का मतलब क्या है कि आपने problem को face किया हो और आप उसका solution निकाल रहे हो तो अगर अपने hostel का आप solution निकालते हो आप कहते हो, मेरे पास में limited पैसा है जादा नहीं है, सिर्फ 15,000 रुपे है तो मैं यह नहीं कर सकता कि पूरे के पूरे campus को यह option दे दूँ इतने मेरे पास में resources नहीं है लेकिन हाँ, जो मेरा hostel था जहां से मैं निकला हूँ जहां पर मैं senior था, जहां पर मैंने बच्छों की रेगिंग करी है जहां पर मुझे already सब जानते हैं gatekeeper से लेकर के ये लोग, वो लोग, सब जानते है अगर उस hostel में जो भी कुछ चाहिए सुई से लेकर के ऊपर तक जो भी गलत चीजों को अटा दें वहां से तो जो भी को चाहिए, वो सब मेरी एक website बनेगी वहाँ पर है और दो घंटे के अंदर आपको delivery मिलेगी within two hours आपको कही जाना नहीं, आना नहीं है, दो घंटे में मिलेगी और जो market में आप जहां से भी ले रहे हो, उससे थोड़ा सा सस्ता ही मिलेगा आपको आसपास में किसी दुकान वाले से भी type कर सकते हो आसपास में जो दुकाने हैं, उनसे भी type कर सकते हो किसको आता हुआ पैसा बुरा लगता है समझे, उनको जा करके आपने बोला कि मैं बल्क में लूँगा आपसे, मेंको rate बढ़िया दो आपने पहले ही सारे rate पता कर लिए, wholesale market में जाके ये rate होते हैं, आप जा करके आसपास के दुकान दारों से आप बात कर रहे हो और उनको भी थोड़ा सा margin दे रहे हो तो आपको दूर जाने की भी ज़र्वत नहीं है पास में ही किसी भी दुकान से उठाया माल ला करके माँ पे उसको दिया पैसा आपके हाथ में आपने जा करके उस दुकान वाले को दिया